तो गाई सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्या आज की समय में यह निच काम करेगी या नहीं तो इसके लिए यहां पर आपको लाइब दिखाता हूं गूगल ट्रेंड पर मैं आ चुका हूं और यहां पर देखो मैंने कॉट्स सर्च कर दिया ठीक है और आप इसका ग्राफ दे आपको यह जो ग्राफ है गैस यह जो नीचे वाले लाइन इससे सठीवी दिखाई देती है तो आप सबस जाओ कि भाई इन पर काम नहीं करना चाहिए हमें लेकिन यहां पर जो ग्राफ काफी जादा उपर है देखो 75% के आसपास यहां पर शो कर रहा है ग्राफ ठीक है इस इस नीचे लगबग आया ही नहीं है यहां पर अप देख सकते हो थीक है यहां पर देखो नीचे आप देख सकते हैं काउंट्डान यहां पर 76-81 इस तरह से जा रहा है तो भाई इस तरह के भी निचे आजके समय में भी काफी अच्छा आरा सा दूम मचा रहे ऐसा नहीं कि यह काम नहीं करता है अब काफी सारी यूटूबर्स के मुझ से सुनों गई कि इस तरह के नीचे से वगेरा पर काम करना आज के समय में वेस्ट आफ टाइम है लेकिन ऐसा नहीं है ठीक है इंटरनली वह खुद इन सभी नीच उसको टागेट करते हैं क्योंकि यहां पर जो यह कॉट्स लाइफ टाइम जो पर्टिकॉररली हिंदी इंग्लिस में कॉट्स को टागेट करती है और देखो इस नीच की एक और खासियत है कि यहां पर भाई आप हिंदी में अपना कॉंटेंट बना सकते हो और पूरा पूरा जो कॉंटेंट होता है वह कॉपी पेस्ट कह अभी मैं आपको पूरा वेबसाइट डिजाइन करके प्लस वेबसाइट पर पोस्ट की सबसे डालना है सारा कुछ मैं अभी आपको डीटेल में बताऊंगा तो आपको सारी चीज़े अच्छे से मालूम चल जाएगी इस वेबसाइट का मैं आपको ट्राफिक दिखा देता तो यहां पर देखो जैसे आप नीचे आ हुए तो सारा ट्राफिक बाई इंडिया से आ रहा हो ऑब्यस से बाते हैं इस तरह के नीचे से ज्यादा तर जो बलिक और इंडिया की होते है क्योंकि हर सुबह उठके या नहीं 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 कॉट्स वगेरा चाहिए अपनी करने के लिए आप यार करते होंगे या आपने किया होगा कभी ठीक है तो यहां पर देखो पूरा का पूरा जो रिजल्ट है वह सर्च से ही है यहां पर जैसे कि आप स्कीन पर देखा रहा है 85 परसेंट अब मैं आपको इसको सेम रस पे भी दिखा देता हूं तो यहां पर सेमरे स्पेस का डेटा देखो सेम वेबसाइट है कॉट्सलाइफटाइम.com और इस पर आप देखो और जो सर्च है गाइस ट्राफिक यह कितना सो कर रहा है 1.3 मिलियन यहां पे जो जो यह ट्राफिक आपको शो कर रहा था ना सिमिलर वैब ऐसा नहीं कि यह गलत बता रहा ह लेकिन इसमें जो डेटा यह वो थोड़ा से जल्दी अपडेट नहीं कर पाता है जिस वज़े से यह पुराना यह डेटा यहां पे फीच करके रखा हुआ है लेकिन रिसेंटली अभी अगर हम इसकी ट्राफिक के बाद करें वेबसाइट की तो देखो 1.3 मिलियन से ओपर क केसे स्टड़ी दिया किसे से आप लिरिक्स की वेबसाइट बना सकते हो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो जाके देख लेना इससे पहले ही वाली वीडियो में ने डाले वी ठीक है तो आपको मिल जागी है हमारे चैनल पर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कहा प्रॉपर में आपको प्रोवाइड करने वाला हूं और यह कीवर्स कहां से वगेरा मिलेगा सारा कुछ बताऊंगा क्यूंकि आगर आपके पास कीवर्स होगा तो आप 30 मार्खान हो आप समझ लो अपने आपको ठीक है तो जैसा कि आपने देखा यार काफी अच्छा खासा प मोटिवेशन टाइप ही वीडियो से देख करके परेशान हो चुके हैं लेकिन कोई भी बताता नहीं है कि वेबसेट आखिर बनानी कैसे किसा से पोस्ट लिखना है किस तरह से हमें कीवर्स वगेरा को मैनेज करना है सारा कुछ आपको इस वीडियो में मिलेगा तो वीडियो यहां पर आपको लॉंग कट ही चलना पड़ेगा तो अब आपको क्या करना है तो अगर आपके पास नहीं है तो अगर आपके पास नहीं है से अपनी होस्टिंग और पर्चेस कर सकते हैं और यहां पर आपको डोमें और एससे बिल्कुल फ्री आपको बताता हूं कि काफी लोग के दिमाग से निकल जाता है और यह निकालने हाली चीज नहीं इसको आपको यहाद रखना पड़ेगा काभी छोड़ी सी चीज है तो इन सब चीज़ों आपको ध्यान रखना सबसे पहले सेटिंग पर आ जाना है और अपनी वेबसाइट का बाई नाम आपने डाल देना जो भी जिस भी निच पर वेबसाइट बना रहे हो तो उससे रिलेटेड आपको यहां पर नाम करन करना यहां पर क्या और यह कैसे हम कॉर्स देखने वाले तो हम यहां पर कॉर्स लिख देते हैं आप अपने हिसाप से टाइटल कीवर्ड फ्रेंडली या जैसा चाहो वैसा अच्छा खासा टाइटल आप यहां पर लिख सकते हो कोई दिक्कत वाले बात नहीं ठीक है उसके बाद सेंपले नीचे आजाना है इसको सेव चेंजिस पर कर देना है क्लिक और यहां पर फिर पन्वा लिंक पर आपको चले जाना है देखो यह आपको बेसिक सेटिंग लग रहा होगा लेकिन काफी इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है जब भी आप इसी निच पर काम करो ना तो इन चीजों को आपको 100% करन धेना है उसके बाद dodI्न पर कर देना है और यहां पर फिर फिर से एक रेडिंग सेक्शन मिलेगा यत आपको आजाना और यहां पर अपको सेफ चेंजिस पे क्लिक कर देना है उसके बाद सिंपली आपको अपिरेंस में जाना और यहाँ पर एक थीम को इंस्टॉल कर देना है मैं जरल यह जर्ड़ प्रेस पर ही ज्यादा तर काम करता हूं और इस परटगॉल निच के लिए भी मैं आपको यही थीम रिक्रमेंड करू तो अभी फिलाल यहां पर आपको कुछ मिलेगा ने इस वीडियो के बाद जो मैं कीवर्ट करने वालाओ न वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है और वह भी ज़स्ट फोर्टी नाइन रूपीस में सारे के सारे कीवर्ट में प्रोवाइट करूंगा ठीक है ना तो आपको सारा कुछ भाई हमारे चैनल पर मिलेगा ऐसा नहीं कुछ मैं आधा दूर आपको छोड़ूंगा ठीक है तो कीवर्ट का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता अगर आपके हाथ में कीवर्ट आगया ना भाई तो आप अंधा दून भी काम करोगे अपनी तो भी आप अच्छा गासा रैंक कर जाओगे तो यह थीम आपको यहां पर इंस्टॉल कर लेना उसके बाद जो आपकी वेबसाइट है कुछ इस तरह से नजर आने लगेगी जैसा कि आप यहां पर स्कीन पर देख पार हो ठीक है यहां पर कॉर्स टाइटल आगया प्लस आ बारबा बताने नहीं पड़ेगी जो छोटी-छोटी चीजी ओते ठीक है मैन्यूस वगेरा जैसे वगेरा तो यह बारबार मुझे बताना नहीं पड़ेगा तो ठीक है ना तो पूरा वीड़ो देखा करो फिर बाद में आपने तो कमेंट करते हो यह चीज नहीं समझ आया तो पूरा वीड़ो आप देखोगे तभी आपको सारी चीज़े समझ आएगी तो यहां पर आपको मेन्यूस बना लेना तो यह तो लिरिक्स की मेन्यूस मैंने बनाया था तो इसे मैं यहां से डिलीट कर देता हूं ठीक है उसके बाद यहां पर आपको अपना लिरिक से रि ठीके तो यहाँ पर जो आपकी ककेडिग्री वह एड हो जागी इसी तरह से और भी जो भी डिफरेंट कड़ेंग्रीography से जैसे आप यहाँ पर I सकते हो ठीके देखो जिस भी निच पर आप काम करते हो ना तो अपने निच से रिलेटेड़ वेबसाइट को यार थोड़ा सा अनलाइज करो जज करो कि वो भाई किसार से काम करी वो किन-किन मैनूस वगेरा पर काम करी इससे आपको काम यार काफी जादा आसान हो जागा और आप अपनी मुताबिक जस्ट काम करते हुए चले जाओगे आज के समय में तो यार वो कचड़े वाली बात होगे ठीक है वो गधे जैसा काम करना हो गया तो आपको थोड़ा सा स्मार्ट ले करके चलना पड़ेगा हर एक चीज को थोड़ा बहुत अनलाइज करना तो घंटा कुछ भी नहीं होगा ठीक है आप सोचते जाओगे क्योंकि इस फिल्ड में एक चीज नहीं होता है आपको जब आप करने खुद बैठोगे ना तो काफी कुछ हमें करना पड़ता है ठीक है और काफी प्रॉब्लम्स वगेरा भी आती है जो हमें खुद रिजॉल जाए गाइस वह भी अपडेट हो जाएगा वैसे हम इसको मेन्यू में भी एड कर देते तो यहां पर मेन्यू सेक्शन में चले जाते हैं अपरेंस में जाकर के मेन्यू में जाकर के देखो अगर आपको कुछ स्टेप समझ नहीं आता तो वीडियो को पाउस करके भी आप द पोस्ट डालना क्योंकि यहां पर अब हमें ज्यादा सेटिंग्स वगेरा करने की जरूत नहीं है और किसा से आपको साइड बार का जो यहां पर एक्स्टा वर्ट्स थे वह अटाने वगेरा थे वह किसा से था वह मैंना और यहां वीडियो में बताया था फिर भी आपको ग हटाना तो इस पर क्लिक करो और यह जो रिमूब हेडिंग्स पर करें तो यह अट जाएगा ठीक है उसी तरह से निचे वाले को भी आप इसी पर क्लिक करके हटा सकते हो अब अपने आप से फिर जो भी चीजह यहां पर एड करना चाहो ना तो वह भी अहां पर अड वह क्योंकि उतना प्राइज रखना यार कोई वर्थ प्राइज नहीं होता भाई ठीक है काफी सारे ब्लॉगर्स को यार मैंने दिखा कि यार वह भाई प्राइज इतना ज्यादा रख दिया और उनमें कॉलिटी वैल्यू कुछ होता ही नहीं ठीक है तो इतना हाई-फाई जाते हैं बेसिक बेसिक चीजहों में फस्ते हैं तो सारी चीजी है मैंने एक्स्पीरिंस के साब से उस-पड़को कोर्स में कवर किया हुआ ठीक है तो वीडियो वैसे मैंने सटार्ट कर दिया देकिन अभी यह आपी इन complete करना पाकी है तो इस तरह से यहार लगबग आप अ essence का approval मिलेगा और तभी हमारी earning भी start होगी ठीक है ना तो यह छोटी सी चीज़ आपको बस कर ले ना उसके बाद simply अब हम देख लेते कि हमें post किस तरह से अपनी websites पे डालना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे वापस अपने WordPress के back end में आ जाएंगे पोस्ट सेक्शन में आएंगे और जो मैंने कल पोस्ट डाला था लेरिक्स website के लिए तो उसे मैं यहाँ पर कर देता हूं ठीक है यहाँ पर पर क्लिक कर देता हूं और अब हम नया पोस्ट डालते हैं और मैं कॉर्ट का स्टाइल आपको बता हूं किसा से अब आपको कॉर्स टाइप का पोस्ट लिखना है देखो आप काफी सारे websites पे देखोगे आपको रेंडम इस तरह से कॉर्स देखने को मिल जागा ठीक है जो मन की सेपरेटली सिंगल सिंगल यहाँ पे कॉर्ट को डाला गया है लेकिन आपको इस तरह से काम नहीं करना देखो यह जो आपको दिखाई दी रहें यह आज की website नहीं काफी पुरानी website से ठीक है तो यह उस तरह से पहले से काम करते वे आ रही थी तो यह सारी चीजे चल गया लेकिन आज की समय में आपको थोड़ा सा अलग तरीके से काम करना पड़ेगा आपको थोड़ा सा सर्चिवल को लगाना है जैसे टॉप 5 टॉप 3 मोटिवेशनल कॉर्ट्स टॉप 3 टॉप 4 सैड कॉर्स ठीक है सेलेब्रिटी कॉर्स पॉजिटीव कॉर्स इस तरह से आपको टॉप 5 टॉप 10 का आपको यूज करना है क्योंकि जादा तर लोग आज के समय में इस तरह से भी सर्च करते ह इस तरह से नचाफी जान्स का जाते आपको इस तरह से काम करना है कि कि आफ एक कहा होगति को च्यूटे-वर्डइव। डालते रहोगा तो अपको थोड़ चा की वर्ड्ली चलना पड़े मैं आपको डिखा तो सीनक एर ऐकंपल समझ लो मैं आपको रिखा घीर यहां पर मैंने कीवर्स प्रॉपर इस वेबसाइट का निकाल के रखा हुए पूरे के पूरे तीस हजार कीवर्स है जो आपको मैं देने वाला हूँ ठीक है तो यहां पर आपको जो कुछ इस तरह से ले आउट में आएगा जैसे कि आप स्कीन पर देख पारो जैसे यह वीड यूज़ करते हैं तो ज्यादा अच्छा है अगर आप यह सारी चीज़े मोबाइल में करने के कोशिज करोगे तो थोड़ा सा महां पर कॉम्प्लिकेटेट हो जाएगा ठीक है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लैप्टॉप या कंप्यूटर का यूज़ करना तो आपके आपको क्या करना इस तरह से ले आउट आपको दिखाए देगा तो यहां पर आपको चीज़े समझने आगी कि यह क्या कचड़ा यहां पर है ठीक है तो आपको क्या करना है यह जो कॉर्णर दिखाई दे रहा है यहां पर जैसे आप यह प्लस का साइन आगा इस पर क्लिक कर तो इस तरह से आपको सारी चीज़े क्लियर नजर आ जाएगी जिसे कीवर्स हो गया पुजिशन हो गया प्रिवेस पॉजिशन सर्च वॉल्यम कीवर्ड डिफिकल्टी से पीसी यह सारा कुछ आपके सामने आ जाएगा उसके बाद यहां पर देखो मैं कीवर्स तो आपको प् यहां पर काफी ऐसे सारे कीवर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे जिनका जो केटी डिफिकल्टी वह फिफ्टी टू है फोटी थ्री है थर्टी फाइव है बहुत ज्यादा है ठीक है तो इतने जादे कीवर्स पर अगर नहीं वेबसेट काम करेगी तो भूल जाओ भा सारी ठीक है तो मैंने ठीक करने का तरीका आपको बताया था क्या कि इस पर आप क्लिक करो और यहाँ पर अपना करजल लिक आओ और डबल टैप करो तो यह और यहां से फिल्टर का ऑप्शन हम सलेक कर लेतें तो आपकी सामने कुछ इस तरह का यहां पर बटन शो जाता है इ जहां पर देखो यह सारे keywords चेक आपको देखने को मिल जाता है ठीक है तो हमें स्टार्टिंग में देखो नई websites आपको किस्ते से काम करना है 0-10 वाले जो keyword difficulty वाले keywords है उन पर आपको काम करना है ठीक है तो उतना ही हम select करेंगे हमें पूरा नहीं चाहिए तो यहां पर हम 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 उसके बाद हम simply okay कर देंगे ठीक है okay कर दिया तो हमारे सामने अब जो keywords दिखाए देगा वह पूरा का पूरा filter होके आ चुक है जिसका जो केटी difficulty आप देख सकते आठ है दस है नो है साथ है ठीक है यहां पर नौच है साथ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा तो अब आप अगर इन keywords पर काम करोगे ना तो आपको काफी अच्छा खासा ranking भी मिलेगा और result भी देखने को मिलेगा अपनी websites पर ट्राफिक भी आना लेती है ठीक है तो इन्हें भाई आप नजर अंदाज मत करना तो यहां पर एक यहां पर आपको keyword दिखाए दे रहा है लाइफ साहरी इन हिंदी तो हम क्या करेंगे इस keyword को कर देंगे यहां से copy उसके बाद आ जाएंगे भाई हम अपने Chrome browser पे और यहां पर हम सर्च कर देते हैं तो यहां पर देखो जैसी आप इस keyword को डालोगे ना search bar में तो आपको इस से related और भी काफी सारे keywords देखने को मिल जाएंगे जो लोग अक्सर गूगल पर आके search करते हैं और यह जो data है आपको कोई भी जो keyword tool है वह अच्छे से नहीं बताएगा लेकिन यह चीज Google भी बता स हम काम किसे से करना है तो simply यहां पर लाइफ सारी इन हिंदी है तो जैसे कि मैंने आपको बताया था इसके आगे आगे आपको टॉप 5 टॉप 10 लगाना ठीक है तो इस तरह से ही आपको काम करना तो हम यहां पर इस इस वाले पढ़िवर्ट को पकड़ लेते हैं लाइफ सारी तो हमारे पास ये कीवर्ट जैसेट अब चली चला आ जाते हैं और यहां पे हम इस कीवर्ट को डाल देते हैं 12 आपको यह बड़ी website है तो यह कर सकती है लेकिन आपको नहीं करना आपको लिस्ट वाइस काम करना है तो हम क्या करेंगे इसके आगे हम यहाँ पर डालेंगे तो अब आपको जो कॉट्स बनाना किस्ता से वह मैं बता देता हूं हलाकि यह कॉपी बेस्ट का ही काम है लेकिन थोड़ा सा तरीके से आपको करना पड़ेगा ऐसा नहीं कि जश्ट आप किसी वेबसेट पर आए यह भाई मिल गया कॉट्स क्या कमाल है इसे कॉपी कर दिया औ तो यहां पर जैसे की एकजांपल के लिए मैं आपको समझा रहा हूं ठीकत आपको यहां पर इलिता हैं एकिसांपल के यहां पर यांप में आपको convert करना वो कैसे करेंगे तो यहां पर जैसे कि आप देख पार हूँ यार इसने एक लड़की की image पीछे डाला है background पे आपको यह देखो जितने भी websites वगरा को आप करोगे काफी कुछ वहाँ पर आपको मिल जाएगा आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूद नहीं पड़ेगी तो यहां पर जैसे आप देख पार हो हमाई को यहां सैरी मिल गया अब हमें पता चल गया कि सैरी की पीछे background जो यार अगर हम लड़की और लगाएंगे तो व पूरा सा लग रहा कि यहां इसमें कुछ बात है तो आपको क्या करना है सिंपली फिर आपको आ जाना भाई अपने कैनवा में और यह कैनवा फ्री प्लैटफॉर्म है जहां से आप अपनी डिजाइनिंग वगेरा बना सकते हैं तो अगर आपको देखो फोटो डिजाइनिं मैं यहां से बना लेता हूं ठीक है तो अब आपको क्या करना है देखो हमें क्या करना है यह पोस्ट के लिए एक कॉर्ट्स वाला पोस्ट त्यार करना है तो सबसे पहले हमें यह जो पोस्टर करना हुआ तो इसके लिए आपको सिंपली आ जाना है और यहां पर आपको एक स सлекड कर लेना कस्टम साइज पर आना और यहां पर आपना साइज यार यह दे दो यहां पर यहां पर देखाना मैंने दें हो 336 by 480 यह आपको अपना सैज रख लेना तो आपके सामने कुछ सैसम बन का जागा जैसे कि जैसे कि आप इस्कीन पर देख पार हो ठीक है साइज आप एक बार फिर से देख लो इसलिए हम यहां पर मास्क वाली टाइप इमेज हम उठाएंगे तो आपको भी कुछ अपने आपको पोस्टर में डालना है तो इस तरह से आपको नहीं करना है में बशाइंड़ा है तो यहां पर इस लड़की कीिन देखो अपना जो सभर है आपना जो मुह है वह ठग रख है तो इसी ताइप कर मैने यहां पर निकाला मश्क ऐब चलए तो इसे हम यहां से copy कर लेते हैं तो save कर लेते हैं से इससे मैंने save कर लिए है तो अभी देखो इसका format यहार जी आई एफ बन रहा है तो यह I think यहां पे canva में upload होगा या यह हम देख लेते हैं तो simply upload file पर आपको click करना है और यहां पर simply upload कर देना हाई upload हो गया तो अब आपको क्लिक करो तो यह देखो यहां पर आ जाएगा अगर आपको canva use नहीं करना आता तो आप मुझे comment कर देना इसको पर भी में detail tutorial या आपको दे दूँगा हलाकी YouTube पर आपको और भी काफी सारी वीडियोस मिल जाएंगी ठीक है जो और भी अच्छे से आपको बता देंगे canva किस्तर से आपको यूज करना है तो इसको मैं simply क्या करता हूँ set image ऐसा background कर देता हूँ से रखते थे ठीक है उसके बाद हम आ जाते हैं अपने text section पर और यहां से कोई भी text आप select कर लो और जो आपने copy किया था course उसे आप यहां से पकड़ लो और यहां पर simply paste कर दो कुछ इस तरह से paste हो जाएगा अब देखो इसको आप यहां पर align भी कर सकते हूँ ठीक है तो इसको आप अपने हिसाब से छोटा बढ़ा जैसे चाहो वह आप रख सकते हो कुछ इस तरीके से ठीक है अपने हिसाब से आप छोटा बढ़ा कर सकते हो ताकि आपका image भी दिखाई दे और आपका text भी visible हो जाए ठीक है तो अब हम text का जो color है वह white कर देते हैं देखते हैं वाइट में दिखता है यह नहीं अच्छे से इसका background मैं थुड़ा सा shadow दे देता हूँ ठीक है effects में जाके shadow डाल देते हैं यहां फिर एक काम करते हैं elements में जाते हैं और यहां पर इस box को हम सब्सक्राइब करके background पीछे डाल देते हैं तो अब हमें text भाई अच्छे से नजर आ जागा देखो यह सारी चीजे ना जो छोटी छोटी चीजे होती है यह जब तक आप practical नहीं करोग खुद बख खुद यह समझ आने शुरू हो जाएगी क्योंकि यह सारी जो software से काफी ज्यादा easy to use है कोई भी बंदा यार इसे चला सकता है और अराम से इसको सीख सकता है ठीक है तो जब तक आप सीखोगे नहीं सीखने की कोशिस नहीं करोगे तो चीजे यह थोड़ा सा अब ही मैं आसान तरह किसे आपको समझाओ ठीक है तो अब मैं इसको फॉंट को ब्लैक कर देता हूं तो यह लो बैक्राउंड है तो ब्लैक आइधिंग अच्छा दिखेगा ठीक है तो यहां पर जैसे कि आप देख पार हो अब हमारा जो कॉर्ट से यहां पर रेडी हो चु होता है यहां पर की MP4 वगरा सलेक्ट हो जाता है तो वह फिर इमेज काम ने कर दो तो आपका जो कॉर्स है जनली यहां पर देखो हमने बना दिया डिजाइन कर दिया यह डाउनलोड हो चुक है ठीक है उसके बाद सिंपली आपको आ जाना है अपने यहां पर और यहां पर आपको heading देना है ठीक है heading देना है यहां पर नम्मर वन इसमेज कर देते हैं सिंपली तो यहां पर ही काम खत्म नहीं हुआ है तो अभी जैसे कि आप दिख़़ए इमेज यहां पर अप्लोड नहीं हुआ ठीक है तो अब हम क्या करेंगे इस इमेज को यहां पर फिर से हम करते हैं और ऐसी प्रॉब्लम्स यार आपको ब्लॉगिंग इंडेस्टिस में आता ही रहेगा कभी कभार इमेज अप्लोड नहीं होगी कभी कभी यह नहीं होता जो चीज़े आपको बड़ी-बड़ी मलगी जो यूटूबर्स वगेरा जो भी हो मतलब की हमारी चैनल पर देखने को मिलेगा यार ठीक है इसलिए मैं कहता हूं यार्ज की चानल को सब्सक्राइब करके रखो और बैल आकन प्रेस करो यहां पर सारी चीज़े इन डिटेल आती है तो अब हम क्या करेंगे इस इमेज को यहां पर अपलोड करने के लिए सिंप कर दो अब देखो यह जो इमेज हैगा इस यहां पर अपलोड हो जाएगा हमारे बैकेंड में इमेज सेक्शन में ठीक है अब हम यहां पर अपलोड करते हैं और इस इमेज को अब यहां पर हम अपलोड करते हैं तो अभी भी यह नहीं आ रहा यहां पर क्या रहा दा अप्ल अब इसे रीणेम कर लें और यहाँ पर लिग दे ज़ेवी फो फोटो जो भी रखना है अब हम चेक कर लेते हैं तो अब आप इसे यहां पर डालोगे तो यहां पर जैसे कि आप देख पारों अभी अप्लोड हो गया है ठीक है तो इस तरह कि यार छोटी मोटी तमाम प्रावलम से आपको फेस करना पड़ेगा स्टांटिंग स्टेज में और काफी विगनर से यहां पर फच जाते चीजें उनको मालूम नहीं होती तो उन्हें लगता कि हमारे वर्डप्रेस में प्रावलम है हमने जो होस्टिंग भाई किया वह उसमें प्रावलम है तो ऐसा कुछ नहीं उदा ठीक है तो थोड़ा गो जो प्रावलम है गईस उसे अपने तरीके से आपको को सॉल्व करना पड़ता है तो यहां पर जैसे के आप देख पारें हमने सक्सेस्फुल इमेज को अप्लोड कर दें उसके बाद जो कॉट्स हमने इमेज में अप्लोड के ना इमेज के साथ उस को हम यहां पर डालेंगे ठीक है तो उसके लिए फिर से हम यहां पर जाते हैं औ अपने बैकेंड एरिया में आ जाते हैं और यहां पर इस कॉट्स को हम क्या कर देते हैं पेस्ट कर देते सिंपले ठीक है और इसे हम सेंटर अलाइन कर देते हैं इमेज को भी आप सेंटर अलाइन कर लो ठीक है एक सगने ठीक है तो हमारा इमेज यहां पर जैसे कि आप बस और आपने भी सेम ऐसे कर दिया तो यहां पर थोड़ा सा आप competition के अंदर मनले कि यह आ नहीं पाऊगे ठीक है और competition सा बाहर नहीं निकल पाऊगे तो इसके लिए थोड़ा सा अगर आप अपना touch अपना flavor डालोगे एक्स्ट्रा कुछ अपना डालोगे तो ज्यादा बहतर तो अब हम क्या करेंगी यह जो course यहां पर देखने को हमें मिल रहना इसे हम यह जैसे हिंदी में है तो हम इसे English में डालेंगे इंग्लिस मदलना कि जैसे आप वाट्सब पर बात चीट करते हो ना या जैसे हाई हलो दोस्त कैसे हो यह वगएरा हम जैसे हिंदी में लिखते है न तो उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर आजाना है गूगल पर यहाँ पर गूगल टांसलेट सर्च करना है ठीक है तो यह छोड़ी छोड़ी चीजे आपको कोई नहीं बताएगा पूरे इंटरनेट पर भाई ठीक इतने डीटेल में सिंपली आप यहाँ पर से पेस्ट कर दो अब देखो यहाँ पर जैसे आप पेस्ट करूगा टांसलेटर में तो यह जो हिंदी में लिखा है वो आपके यहाँ प आपको एंटर प्रेस करना और इस बार यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके कोट्स का यह देखो यह ब्लॉक आपको मिलता है इसको क्लिक करो और यहाँ पर फिर अपने कोट्स को आपको सिंपली पेस्ट कर देना है तो अब जो आपका प्रॉपर पोस्ट है भाई वो रेडी हो चुका है पब्लेस के लिए ठीक अब यहां पर आपको जादा कुछ भी करने के ज़रूद नहीं है और कॉर्ट वेबसाइट की खासियत यही है यहां पर आपको जादा काम करना नहीं पड़ता है बस आपको थोड़ा सा मलकी दिमाग लगाना पड़ेगा थोड़ा सा वगेरा नहीं बनाओगे आप खुद से कॉपी राइट वगेरा और थोड़ा सा यूनिक टाच वगेरा नहीं दोगे तो काम नहीं चलने वाला ठीक है तो आपको कुछ इस तरह से करना और इसी तरीके से आपको यहां पर मैंने टॉक फाइब बताया मैंने यहां पर वन बत कीवर्स पर अच्छे से काम कर पाऊगे यह जो कीवर्स आपको यहां पर दिखाई देरें ठीक है और यह कोई कम कीवर्स नहीं 30,000 के आसपस कीवर्स है तो सारे के सारे कीवर्स आपको मिलने वाले बाई उसकी टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है यह आज को पूरी अ वेबसाइट को समीट करते हैं ठीक है वगेरा फिर किस्ता से हम इसका थोड़ा सा SEO आप्टिमाइज वगेरा करते तो उसके उपर मैं डेडिकेटेड वीडियो यार बहुत चाहिए ठीक है देखो सारी चीजे एक ही वीडियो में कवर नहीं की जा सकती अगर मैं कवर कर दूगा तो पूरा खेचड़ी बन जाएगा यार आपके दिमाग से निकल जाएगा और चीजे यार आप अच्छे से फिर इंप्लिमेंट नहीं कर पाओगे ठीक है तो धीरे-धीरे सीखोगे तो सारी चीजे आपको चीजे से समझाएगी और देखो इंप्लिमेंटेशन में टाइम लगता है काफी लोग यार काफी लोग मैं करना चाहते तो उनको रिजल्ट कहां से मिलेगा ठीक है जब आप काम नहीं करोगे महनत नहीं करोगे देखो मैंने आपके सामने सारा कुछ किया कितने सारी प्रॉब्लम्स उनको भी फिस वगएरा हमने किया ठीक है और काफी लोग क्या करते हैं कि वहां पर हार मान जाते और फिर एक्सक्यूजेस निकालना शुरू हो जाते कि इसमें प्रॉब्लम तो यह सारी चीजे नहीं करना तो यहां पे आपको मैनत भरपूर करना पड़ेगा अपना hundred percent देना पड़ेगा चाहें रिजल्ट आपको मिले यह ना मिले ठीक है इस चीज को आप अपने दिमाग में घुसा लो लिए अजके यह वीडियो में तब तक क की गयाग।